नमस्कार दोस्तों, Kavita Yadav यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। संपूर्ण हिंदी विषय की तैयारी को आगे बढ़ाते हुए आज की क्लास में हम करेंगे हिंदी साहित्य के आधुनिक काल में छायावाद युग को। छायावाद युग से संबंधित उन सभी महत्वपूर्ण तथ्यों को देखेंगे जो कि परीक्षा की दृष्टि से अति महत्वपूर्ण है। अर्थात इन तथ्यों में से परीक्षा में आपको प्रश्न भी देखने को मिलेंगे। टीजीटी पीजीटी परीक्षा हो या एनटीए नेट की परीक्षा हो, जिस भी परीक्षा में हिंदी साहित्य से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे तो आपको इन्हीं तथ्यों में से घुमा फिरा कर प्रश्न आपको देखने को मिलेंगे। तो छायावाद युग से संबंधित आधुनिक काल के अंतर्गत हमने द्विवेदी युग और भारतेंदु युग से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्यों को कर लिया था। अब शुरुआत कर लेते हैं छायावाद युग की। तो देख लेते हैं, बढ़ते हैं छायावाद युग से संबंधित जो उनकी समय सीमा क्या रही, किन किन विद्वानों के अनुसार क्या मानी गई, छायावाद युग के संबंध में जो है विभिन्न विद्वानों के कथन, किसने क्या कहा है, क्या माना है और कौन कौन उनके प्रमुख पर्व जो कवि रहे छायावाद युग के अंतर्गत, जैसे कि महादेवी वर्मा, निराला, सुमित्रानंदन पंत और जयशंकर प्रसाद जैसे महाकवि छायावाद के अंतर्गत रहे। किन विद्वानों ने उन्हें क्या माना है, किस प्रकार से, इन सभी तथ्यों को देखते हुए आज की क्लास की हम शुरुआत कर लेते हैं। क्योंकि शुरुआत में जब किसी युग की शुरुआत होती है तो उसके अंतर्गत जितने भी महत्वपूर्ण तथ्य बनते हैं वे परीक्षा में कहीं ना कहीं पूछे जाते हैं और अपने आप में इम्पोर्टेंट होते हैं। तो देख लेते हैं, शुरुआत कर लेते हैं छायावाद युग से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्यों की। कवियों से संबंधित जो है एक एक कवियों को लेते हुए हम अपनी क्लास को फिर आगे बढ़ाएंगे। छायावाद युग को भी जिस प्रकार से द्विवेदी युग और भारतेंदु युग को कंप्लीट किया है, उसी प्रकार से हम छायावाद युग को भी कंप्लीट करने की पूरी पूरी कोशिश करेंगे। तो काफ़ी सारा सिलेबस हमारा बचा हुआ है, तो धीरे धीरे जो है लंबी लंबी क्लास लगा के करके हम जो है अपने पाठ्यक्रम को भी आगे बढ़ाएंगे और अधिक से अधिक प्रश्नों का अभ्यास करते हुए अपनी तैयारी को हम आगे बढ़ाए ही रहे हैं। आप लोगों को पता ही है, विद सॉल्यूशन के साथ हम संपूर्ण हिंदी साहित्य के प्रश्नों को करते हुए चल रहे हैं, जो कि NTA NET और DSSSB TGT PGT या किसी भी परीक्षा में हिंदी साहित्य संबंधी प्रश्न पूछे जाएंगे तो सभी के लिए ये काफ़ी मददगार साबित होंगे, हेल्पफुल रहेंगे। तो शुरुआत कर लेते हैं छायावाद युग की समय सीमा। 1918 से लेकर के 1936 तक जो है छायावाद की समय सीमा मानी जाती है। किस रचना से को आधार मानकर छायावाद युग की समय सीमा मानी गई? अठारह उन्नीस सौ अठारह से में जो है कौन सी ऐसी रचना आई जिसको जो है जिसके बाद जो है छायावाद युग की एक जो है छायावाद कविताओं की एक झड़ी सी लग गई। तो देख लेते हैं, बात कर लेते हैं 1918 से लेकर के 1936 ईस्वी तक जो है छायावाद की समय सीमा मानी गई। तो 18 से लेकर के 1938 तक डॉक्टर नगेंद्र ने मानी।
और इस युग की प्रारंभिक समय सीमा के संबंध में दो मत प्रचलित है। 1918 से प्रारंभ छायावाद गुण गुणों प्रवृत्तियों से युक्त प्रथम रचना झरना, जो कि लेखक रहे हैं जयशंकर प्रसाद, का प्रकाशन 1918 में हुआ। अतएव डॉक्टर नगेंद्र जैसे साहित्यकारों ने छायावाद का जो समय है 1918 से 1938 तक निर्धारित किया है। वैसे पूछ लिया जाए छायावाद की समय सीमा कब तक कब तक कब से कब तक मानी जाती है, 1918 से 1936 तक। लेकिन अगर विद्वान का नाम दे दिया जाए, डॉक्टर नगेंद्र ने छायावाद की समय सीमा जो है कब से कब तक मानी, तो इन इन्होंने जो है 1918 से लेकर 1938 तक जो समय सीमा निर्धारित की है छायावाद युग की। तो देख लेते हैं आगे। दूसरी बात हम जब बात करें तो दूसरी 1920 की जब हम बात करें, एक मानी है 1918 से, दूसरी जब 1920 से इस युग का प्रारंभ माना है तो उसका नामकरण मुकुटधर पांडे द्वारा रचित निबंध हिंदी हिंदी छायावाद के आधार पर रखा हुआ माना है। यानी हिंदी छायावाद निबंध में जो है श्री मुकुटधर पांडे जी ने 1920 में जो है छायावाद की समय सीमा की शुरुआत मानी है। अगर मुकुटधर पांडे जी के अनुसार पूछ लिया जाए तो 1920, डॉक्टर नगेंद्र के अनुसार पूछ लिया जाए तो 1918। ये तथ्य आपको ध्यान रखने हैं। उसके बाद बात करें मुकुटधर पांडे जी ने जो है छायावाद शब्द का सबसे पहले प्रयोग किया था, ये तथ्य हम आगे देखेंगे तो देख लेते हैं। यह निबंध जो कि हिंदी छायावाद, जो श्री मुकुटधर पांडे जी का निबंध है हिंदी छायावाद, किनका है? मुकुटधर पांडे का। कई बार रचना का नाम भी दे दिया जाता है और पूछ लिया जाता है ये किसके द्वारा रचित रचना है या किसका निबंध है, किस विधा की है, तो सभी तथ्यों को हमें ध्यान से समझना है। यह निबंध सर्वप्रथम जबलपुर से प्रकाशित होने वाली श्री शारदा पत्रिका में 1920 में प्रकाशित हुआ। अतएव हिंदी छायावाद प्रारंभ भी 1920 से माना जा सकता है। ये किसने कहा है? ये मुकुटधर पांडे जी ने कहा है। क्योंकि बढ़ते हैं आगे, देख लेते हैं अगला जो तथ्य है हमारा, हिंदी शब्द का प्रयोग सबसे पहले मुकुटधर पांडे ने किया। तो हिंदी शब्द, सॉरी भाई, हिंदी छायावाद शब्द का किसका, हिंदी शब्द का नहीं, हिंदी शब्द का प्रयोग, थोड़ी मिस्टेक हो गई भाई बोलने में। तो छायावाद शब्द का हिंदी में जो है छायावाद शब्द का प्रयोग सबसे पहले मुकुटधर पांडे जी ने किया। किन्होंने किया? कई बार पूछा जा चुका है ये प्रश्न। छायावाद शब्द का सबसे पहले प्रयोग किन्होंने किया? मुकुटधर पांडे जी ने किया। इस छायावादिता से ही मैंने छायावाद शब्द बनाया है। मुकुटधर पांडे जी का कहना है कि छायावादिता शब्द से ही उन्होंने क्या शब्द बनाया है? छायावाद शब्द बनाया है। फिर अगला तथ्य हम देखें तो श्री महावीर प्रसाद द्विवेदी सरस्वती पत्रिका के संपादक 1903 से 1920 तक रहे। यानी कि महावीर प्रसाद द्विवेदी जी ने जो सरस्वती पत्रिका का जो संपादन किया उन्होंने 17 सालों तक जो है इस पत्रिका का संपादन कार्यभार संभाला है 1903 से लेकर 1920 तक, और जिसके आधार पर द्विवेदी युग का जो समय सीमा है 1920 ईस्वी तक निर्धारित करके छायावाद युग का समय जो है 1920 से प्रारंभ माना जा सकता है। अगर हम इस महावीर प्रसाद द्विवेदी जी की सरस्वती पत्रिका के संपादन के अनुसार हम देखें तो 1920 तक जो द्विवेदी युग ने इस में जो है अपनी भूमिका निभाई, सरस्वती पत्रिका का जो संपादन कार्यभार द्विवेदी युग के अंतर्गत जो 1920 तक इन्होंने किया, इस आधार पर छायावाद का समय देखें तो उन्नीस सौ अट्ठा, उन्नीस सौ अठारह न मान करके 1920 में प्रारंभ माना जा सकता है। ये कहना है सरस्वती पत्रिका के जो आधार पर, महावीर प्रसाद द्विवेदी के संपादकता के आधार पर माना जा सकता है। तो देख लेते हैं आगे अगला जो तथ्य है, हिंदी में छायावाद शीर्षक से सुशील कुमार द्वारा लिखित एक अन्य निबंध 1921 में सरस्वती पत्रिका में प्रकाशित हुआ, जिसमें उन्होंने छायावाद को अस्पष्टवाद के अर्थ में ग्रहण किया। अगर ये पूछ लिया जाए परीक्षा में कि छायावाद को अस्पष्टवाद के अर्थ में किन्होंने ग्रहण किया, तो सुशील कुमार जी ने किया अपने निबंध 1921 में सरस्वती पत्रिका में जो प्रकाशित हुआ था उसके अंतर्गत। बढ़ते हैं आगे, अगला जो तथ्य हम देखते हैं, मुकुटधर पांडे जी का कथन हम देखें तो मेरी समझ में नई शैली में भाव नहीं, भावों की छाया पाई जाती है। उन्होंने कहा है कि मेरी समझ में जो नई शैली के भाव नहीं, भावों की छाया पाई जाती है। यहीं से उन्होंने जो है छायावाद की शुरुआत मानी गई है कि नई शैली में जो हमें भाव नहीं मिलते बल्कि उनकी भाव की एक तरह से जो छाया जो है उनकी अनुभूति, उनकी परछाई कह सकते हैं, तो वो पाई जाती है। ये अगर कथन पूछ लिया जाए तो किनका है, मुकुटधर पांडे जी का। उसके बाद बात करें आगे महादेवी वर्मा जी के अनुसार, महादेवी वर्मा अनुसार जो है छायावाद वस्तुतः प्रकृति के बीच जीवन का उद्गीत है। छायावाद को जो है प्रकृति के बीच जीवन का उद्गीत किन्होंने माना है, उनका मूल सर्वा सर्वात्मवाद माना है। तो उसका जो मूल माना है वो क्या माना है महादेवी वर्मा ने, सर्वात्मवाद को माना है। उसके बाद देख लेते हैं महादेवी वर्मा के अनुसार हमने देख लिया है कि छायावाद का क्या बताया है उन्होंने, क्या बताया है महादेवी वर्मा ने, छायावाद को जो है प्रकृति के बीच जीवन का उद्गीत इन्होंने बताया है। और रामचंद्र शुक्ल जी ने छायावाद का प्रयोग दो अर्थों में समझना चाहिए, एक तो रहस्यवाद के अर्थ में, दूसरा काव्य शैली या पद्धति विशेष के व्यापक अर्थ में। अगर ये कथन पूछ लिया जाए तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी के अनुसार रहेगा कि छायावाद का प्रयोग उन्होंने दो अर्थों में समझना चाहिए। क्या, एक तो रहस्यवाद, ये तो है भाई टाइपिंग मिस्टेक है, रहस्यवाद, और दूसरा जो है काव्य शैली पद्धति विशेष व्यापक अर्थ में। उसके बाद देख लेते हैं श्री गंगा प्रसाद पांडे जी के अनुसार इन्होंने भावलोक प्रगीत प्रगति के तीन चरण माने हैं।
कौन कौन से? अगर श्री गंगा प्रसाद पांडे जी के अनुसार पूछ लिया जाए तो छायावाद, रहस्यवाद, वस्तुतवाद, वस्तुवाद नंबर एक भाई वस्तुवाद, दूसरा छायावाद और तीसरा रहस्यवाद। अगर ये पूछ लिया जाए श्री गंगा प्रसाद पांडे ने जो है भावलोक प्रगति के कितने चरण माने हैं, तो नंबर एक वस्तुवाद, दूसरा छायावाद और तीसरा रहस्यवाद। इस प्रकार से जो है इन्होंने तीन चरण माने हैं। उसके बाद बात करें आगे, अगला जो हमारा तथ्य है, अतः उनके शब्दों में छायावाद वस्तु वस्तुवाद व रहस्यवाद के बीच की कड़ी है। जो छायावाद है वो वस्तुवाद और जो है रहस्यवाद के बीच की कड़ी किन्होंने माना? श्री गंगा प्रसाद पांडे ने। ये पूछा जा सकता है, तो देख लेते हैं। अगला तथ्य है, गणपति चंद्रगुप्त के अनुसार डॉक्टर गुप्त डॉक्टर गुप्त ने छायावाद को जो है स्वच्छंदतावाद कहते हुए कहा है स्वच्छंदता। एक सेकंड भाई, यहाँ भाई थोड़ी टाइपिंग मिस्टेक हो गई, तो देख लेते हैं। इस ये यहाँ से कट जाएगा। डॉक्टर जन गणपति चंद्र गुप्त जी के अनुसार क्या है, छायावाद को क्या माना है? स्वच्छंदतावाद कहते हुए क्या कहा है उन्होंने? केवल स्वच्छंदता कहा है छायावाद को। अगर ये पूछ लिया जाए छायावाद को स्वच्छंदता किन्होंने कहा है, तो गणपति चंद्र गुप्त जी ने। इस प्रकार से तथ्य बनेंगे आपको परीक्षा में, तो देख लेते हैं आगे। अगला जो हमारा तथ्य है, एक विशेष प्रकार की मानसिक चेतना जिसमें व्यक्ति अंतर्मुखी होकर बाह्य जगत की जो अपेक्षा, अंतर्ग अंतर्जगत बौद्धिकता की अपेक्षा, भावात्मकता को यथार्थ की अपेक्षा कल्पना को, यानी कि अंतर जिसमें कि व्यक्ति अंतर्मुखी होकर बाह्य जगत की अपेक्षा अंतर्जगत, बाहरी जगत की अपेक्षा मतलब अंतर्जगत, बौद्धिकता की अपेक्षा भावुकता को, यथार्थ की अपेक्षा कल्पना को और सत्य की अपेक्षा सौंदर्य को, परंपरा की अपेक्षा न्यूनता न्यूनता को तथा संघर्ष की अपेक्षा प्रेम को अधिक महत्व देता है। जिस काव्य में इस प्रकार की अंतर्मुखी चेतना की अभिव्यक्ति होती है उसे ही स्वच्छंदतावाद का नाम दिया जाता है। ये आपको ध्यान रखना है, क्योंकि छायावाद का नाम जो है रहस्यवाद भी माना है, किसी ने कहा है ये एक स्वच्छंदतावाद काव्य रहा है, तो डॉक्टर बच्चन के अनुसार भी जो है छायावाद को जो है स्वच्छंदतावाद नाम दिया है, ये भी आपको ध्यान रखना है। और नव स्वच्छंदतावाद डॉक्टर बच्चन ने जो है हल्ला हल्ला हल्लावाद को कहा है, जो कि हम जो है छायावाद के बाद कुछ प्रगतिवाद से पहले और छायावाद के बाद के बीच के जो कवि रहे हैं वे हालावाद के अंतर्गत हमें मिलेंगे। उत्तर छायावाद भी कहा जा सकता है। तो देख लेते हैं उन कवियों को भी हम पढ़ेंगे आगे चलकर, एक एक तथ्य को समझते हुए करेंगे। तो देख लेते हैं विभिन्न विद्वानों के अनुसार छायावाद के प्रवर्तक कौन माने गए हैं। कि छायावाद शब्द का हमने देख लिया कि किस विद्वान ने जो है छायावाद शब्द का सबसे पहले प्रयोग किया, तो मुकुटधर पांडे जी ने छायावाद शब्द का सबसे पहले प्रयोग किया है। छायावाद को रहस्यवाद भी माना कहा जा सकता है। छायावाद को जो है डॉक्टर गंगा प्रसाद पांडे जी ने जो है तीन प्रगति के मतलब जो भाव बताए हुए तीन आधार पर माने हैं कि पर उसमें व्यक्तिवाद और छायावाद और रहस्यवाद, व्यक्तिवाद और रहस्यवाद के बीच की जो कड़ी जो है गंगा प्रसाद ने छायावाद को माना है। इस प्रकार से जब हम बात करें तो गणपति चंद्र गुप्त ने स्वच्छंदतावाद नाम दिया है, डॉक्टर बच्चन ने भी स्वच्छंदतावाद कहा है और आगे चल के जो है नव स्वच्छंदतावाद नाम दिया है, हालावाद के कवियों को कहा है। और उसके बाद अब हम बात कर लेते हैं जो विभिन्न विद्वानों के अनुसार छायावाद के प्रवर्तक के, के छायावाद का प्रवर्तक किस कवि को माना जाता है। तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी के अनुसार हम बात कहें तो कई बार परीक्षा में रामचंद्र शुक्ल जी के अनुसार परीक्षा में प्रश्न पूछ लिए जाते हैं। तो अगर रामचंद्र शुक्ल के अनुसार अगर छायावाद का प्रवर्तक पूछ लिया जाए तो मैथिली शरण गुप्त और मुकुटधर पांडे जी है, जो दोनों के दोनों कवि छायावाद के प्रवर्तक माने गए हैं रामचंद्र शुक्ल जी के अनुसार। उसके बाद नंद दुलारे के अनुसार छायावाद का प्रवर्तक पूछ लिया जाए तो सुमित्रा नंदन पंत। इस प्रकार से याद कर सकते हो, नंद ने पंत को माना, शुक्ल ने जो है मैथिल और मुकुटधर को माना। इस प्रकार से एक छोटे छोटे पॉइंट की पॉइंट बना करके आप जो है इनको याद कर सकते हो, क्योंकि यहाँ से भी परीक्षा में कई बार परीक्षण पूछा जा चुका है कि किस इस विद्वान के अनुसार छायावाद का प्रवर्तक कौन रहा, जैसे नंद दुलारे वाजपेयी के अनुसार कौन रहा और रामचंद्र शुक्ल के अनुसार कौन रहा, प्रभाकर माचवे के अनुसार कौन रहा। तो इस प्रकार से परीक्षा में प्रश्न पूछे जाते हैं। इलाचंद्र जोशी ने किसे माना, जयशंकर प्रसाद को। वैसे तो सर्वमान्य तौर पर जयशंकर प्रसाद को ही छायावाद का प्रवर्तक माना जाता है, लेकिन जयशंकर प्रसाद को और किन विद्वानों के अनुसार माना गया तो इलाचंद्र जोशी और सुमित्रा नंदन पंत, सॉरी भाई, इलाचंद्र जोशी ने जयशंकर प्रसाद को छायावाद का प्रवर्तक माना है, लेकिन पंत ने, एक सेकंड, यहाँ थोड़ी माफ़ी चाहूँगी, थोड़ी टाइपिंग मिस्टेक हो गई है। तो यहाँ पे जो इलाचंद्र जोशी और गणपति चंद्र गुप्त जी ने जयशंकर प्रसाद को छायावाद का प्रवर्तक माना। यहाँ आएगा गणपति चंद्र गुप्त, गणपति चंद्र गुप्त। गणपति चंद्रगुप्त और इलाचंद्र जोशी ने छायावाद का प्रवर्तक जो है जयशंकर प्रसाद को माना है। इस प्रकार से आप इनको याद कर सकते हो। तो रामचंद्र शुक्ल ने मुकुटधर पांडे और मैथिली शरण गुप्त को, नंददुलारे वाजपेयी ने जो है सुमित्रा नंदन पंत को, प्रभाकर माचवे और विनय मोहन ने जो है माखनलाल चतुर्वेदी को, और जयशंकर इलाचंद्र जोशी और गणपति चंद्रगुप्त जी ने जयशंकर प्रसाद को छायावाद का प्रवर्तक माना है। इस प्रकार आप याद रख सकते हो। छायावाद के विभिन्न अर्थ, छायावाद के विविध अर्थ कौन कौन से माने गए हैं तो देख लेते हैं। अलग अलग विद्वानों ने छायावाद का अर्थ अलग अलग बताया है। किसने रहस्यवाद बताया है, किसने अन्योक्ति पद्धति कहा है, तो किसने जो है उसे चित्र भाषा शैली कहा का नाम दिया है। तो देख लेते हैं विभिन्न विद्वानों के अनुसार छायावाद के विभिन्न अर्थ भी दे, देख लेते हैं, क्योंकि कई बार यहाँ से भी परीक्षा में प्रश्न हमें देखने को मिले हैं कि किस विद्वान के अनुसार छायावाद को क्या कहा गया। तो देख लेते हैं। सबसे पहले मुकुटधर पांडे जी की बात करें तो इन्होंने छायावाद को क्या कहा है। रहस्यवाद हमने ऊपर भी पढ़ा था कि छायावाद को रहस्यवाद नाम दिया मुकुटधर पांडे जी ने, और इन्होंने जो है मुकुटधर पांडे जी के अनुसार छायावाद की समय सीमा 1920 तक के बाद मानी गई है। तो और जो है उसके बाद बात करें आगे महावीर प्रसाद द्विवेदी की, तो महावीर प्रसाद द्विवेदी जी ने छायावाद को जो है अन्योक्ति पद्धति माना है, और आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने रोली विचित्रीय मधुचर्या या चित्रभाषा शैली का नाम दिया है। चित्रभाषा शैली वेरी इंपॉर्टेंट भाई, रामचंद्र शुक्ल के अनुसार पूछा जाता है छायावाद को चित्रभाषा शैली किन्होंने कहा है, तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी ने। उसके बाद बात करें आगे, शुक्ल जी ने छायावाद का जो संबंध है ईसाइयों, संतों व फेटेंस माटा या छायाभास शब्द से जोड़ दिया गया है। फेटेंस माटा या छायाभास शब्द से किन्होंने जोड़ा छायावाद का संबंध? ईसाइयों के फेट, फेटेंस माटा और छा, अर्थात छायाभास शब्द से जोड़ने वाले विद्वान जो है आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी रहे हैं। इन्होंने चित्र भाषा शैली भी कहा है छायावाद को। इसे रविंद्रनाथ टैगोर की कविताओं के प्रभाव से आया हुआ मानते हैं। कौन छायावाद को जो है छायावाद को रविंद्रनाथ टैगोर की कविताओं से प्रभावित मानते हैं, वे विद्वान रहे आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी। इस तरह से हमें थोड़ा सा देखते हुए चलना है। बढ़ते हैं आगे। अगला तथ्य है हमारा, नंद दुलारे वाजपेयी ने जो छायावाद को क्या माना है, वक्त सौंदर्य में आध्यात्मिक छाया का भान।
देख लेते हैं। वक्त सौंदर्य में आध्यात्मिक छाया का बान किन्होंने माना है? तो नंददुलारे वाजपेयी ने। उसके बाद बात करें डॉक्टर नागेंद्र की, तो सुथुल के प्रति सूक्ष्म का विद्रोह वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, कई बार परीक्षा में पूछा जाता है कि सुथुल के प्रति सूक्ष्म का विद्रोह किन्होंने माना है छायावाद को, तो वो माना है डॉक्टर नंदु डॉक्टर नागेंद्र जी ने। फिर हजारी प्रसाद द्विवेदी के अनुसार देखें छायावाद को क्या माना है, व्यंग्यार्थ प्रधान शैली माना है। व्यंग्यार्थ प्रधान शैली किन्होंने माना है? हजारी प्रसाद द्विवेदी ने। और सुशील कुमार के अनुसार हमने तो ऊपर ही पढ़ ही ली थी, अस्पष्टतावाद कहा है। सुशील कुमार जी ने जो है छायावाद को अस्पष्टतावाद नाम दिया है, अपने निबंध में उन्होंने ये बात कही थी। उसके बाद बात करें आगे, अगला तथ्य हमारा जयशंकर प्रसाद ने जो है छायावाद को एक का क्रांति माना है। उसके बाद देख लेते हैं सुमित्रा नंदन पंत ने सौंदर्य की छाया माना है छायावाद को। उसके बाद बच्चन सिंह ने स्वच्छंदतावाद का नाम दिया है, तो स्वच्छंदतावाद हमने गणपति चंद्रगुप्त जी के अनुसार भी देख लिया था और मैंने आपको वहाँ पे बताया था बच्चन जी ने भी जो है छायावाद को जो है स्वच्छंदतावाद नाम दिया है और उसके बाद के कवियों को उन्होंने नव स्वच्छंदतावाद कहा है। उसके बाद देख लेते हैं, नोट देख लेते हैं, बच्चन सिंह ने छायावाद को तत्कालीन काव्य की संपूर्ण विशेषताओं की व्यंजना में असमर्थन संबंध उसके स्थान पर स्वच्छंदतावाद शब्द का प्रयोग अधिक सार्थक माना है। उसके बाद बात करें शांति प्रिय द्विवेदी के अनुसार प्रकृति में ही समान आत्मा का दर्शन करने की प्रवृत्ति इन्होंने माना है कि इन्होंने प्रकृति के समान आत्मा का दर्शन करने की प्रवृत्ति किस में पाई जाती है? छायावाद, छायावाद में पाई जाती है। ये किन्होंने माना? शांति प्रिय द्विवेदी ने। और प्रकृति के जीवन का उद्गीत माना महादेवी वर्मा ने। ये आप लोगों ने हमने देख ही लिया था कोटेशन के अंदर। तो देख लेते हैं गंगा प्रसाद पांडे जी ने अभी हमने पढ़ा था छायावाद को जो है उन्होंने वस्तुवाद और रहस्यवाद के बीच की कड़ी क्या मानी है इन्होंने? छायावाद। ये भी हमने तथ्य हम ऊपर पढ़ चुके हैं, लेकिन ये की पॉइंटों में दिए हुए जो ये शब्द है इनको आप याद करोगे तो परीक्षा में इन्हीं तथ्यों में से आपको एक दो पॉइंट आपको यहाँ से ही देखने को मिलेंगे, तो जल्दी याद रहेंगे। तो इनको ट्रिक के अनुसार आप याद कर सकते हो। बढ़ते हैं आगे। अगली जो परिभाषा जब हम बात करें छायावाद के संबंध में, तो सुथुल अभी हमने पढ़ा था तो छायावाद को सुथुल के प्रति सूक्ष्म का विद्रोह किन्होंने माना है। सुथुल के प्रति भाई सूक्ष्म का विद्रोह जो मानने वाले विद्वान हुए हैं डॉक्टर नागेंद्र जी। ये थोड़ा यहाँ टाइपिंग मिस्टेक हो गया, ऊपर आप परिभाषा देख सकते हो इसकी अच्छे से दी हुई है डॉक्टर नागेंद्र जी के अनुसार। फिर हजारी प्रसाद द्विवेदी के अनुसार छायावाद के मूल में पाश्चात्य रहस्यवादी भावना अवश्य थी। इसकी मूल प्रेरणा अंग्रेजी की रोमांटिक भावधारा से प्राप्त है। ये कीवर्ड याद रखना आपको कि रोमांटिक भावधारा से प्राप्त छायावाद की मूल भावना जो है किन्होंने मानी है, तो जय हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने। ये आपको बात ध्यान रखनी है। बढ़ते हैं आगे। डॉक्टर राम कुमार वर्मा जी के अनुसार कई बार पूछा जाता है, तो डॉक्टर राम कुमार वर्मा जी के अनुसार जब हम छायावाद की बात करें तो उन्होंने क्या कहा है अपने कथन में, जब आत्मा की छाया परमात्मा में और परमात्मा की छाया आत्मा में पड़ने लगती है तब छायावाद की सृष्टि होती है। ये किन्होंने कहा है? डॉक्टर राम कुमार वर्मा जी ने। फिर जयशंकर प्रसाद के अनुसार जब हम बात करें तो जब वेदना के आधार पर स्वानुभूति अभिव्यक्ति होने लगी तब हिंदी में उसे छायावाद के नाम से अभिहित किया। ये भाई यहाँ पर टाइपिंग मिस्टेक हो गई, छायावाद, छायावाद के नाम से अभिहित किया मतलब जाना गया कि छायावाद की संज्ञा दी गई, ये भी कह सकते हो। तो जब वेदना के आधार पर स्वानुभूति, अपनी अनुभूति अभिव्यक्ति होने लगती है तो हिंदी में उसे छायावाद के नाम से अभिहित किया। किन्होंने माना? जयशंकर प्रसाद जी ने। इस प्रकार से आप एक एक तथ्यों को ध्यान से समझते हुए चलना है आपको। फिर देख लेते हैं छायावाद के जो आधार स्तंभ रहे हैं उन्होंने कि किस विद्वानों ने तीन स्तंभ वृहत्रि कहा है, तो किन्होंने जो है जो चार आधार आधार स्तंभ कौन कौन से माने हैं, तो ये भी तथ्य कई बार परीक्षा में पूछे जाते हैं, तो देख लेते हैं। डॉक्टर कृष्ण देव छारी के अनुसार छायावाद के चार स्तंभ माने गए। चारों कौन, चारों प्रमुख कवि कौन कौन से हैं? नंबर एक जयशंकर प्रसाद, जयशंकर प्रसाद है भैया, जयशंकर प्रसाद जी, जो कि जिसे क्या कहा गया, जिसे ब्रह्मा कहा गया जयशंकर प्रसाद को। कई बार ये भी पूछा जाता है छायावाद के चार स्तंभों के जो नाम दिए गए हैं वे किस विद्वान का क्या नाम दिया गया है, छायावाद के कवियों को ब्रह्मा किसे कहा गया, विष्णु किसे कहा गया, या फिर है महेश दत्त की, महेश किसे कहा गया, दुर्गा किसे कहा गया। इस प्रकार से परीक्षा में प्रश्न पूछे जाते हैं। तो जयशंकर प्रसाद जो है को क्या कहा गया, ब्रह्मा, और सुमित्रा नंदन पंत को विष्णु कहा गया, सुमित्रा सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी को महेश कहा गया, अर्थात रुद्र भी आ सकता है, इसको भी ध्यान रखना है। महादेवी वर्मा को दुर्गा कहा गया, शक्ति भी पूछा जा सकता है, शक्ति या दुर्गा किसे कहा गया, महेश या रुद्र किसे कहा गया, विष्णु किसे कहा गया, और जय ब्रह्मा किसे कहा गया, ये आपको ध्यान रखने हैं। उसके बाद देख लेते हैं नंद दुलारे वाजपेयी के अनुसार छायावाद की वृहत्री वृहत्त्रयी जो ये तीन बड़े कवि कौन कौन माने गए हैं, नंद दुलारे वाजपेयी के अनुसार छायावाद के तीन बड़े कवि कौन माने गए हैं ये बताना है। तो जयशंकर प्रसाद मानवीय भूमि की प्रधानता इन्होंने की है। उसके बाद सुमित्रा नंदन पंत, इन्होंने कल्पना की प्रधानता की है। फिर है सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, इन्होंने बुद्धित्व की प्रधानता को आगे बढ़ाया है। तो इस प्रकार से इन तीन कवियों को जो है कि इन्होंने माना नंद दुलारे वाजपेयी ने। छायावाद के तीन प्रमुख कवि, तीन बड़े कवि नंद दुलारे वाजपेयी के अनुसार जयशंकर प्रसाद, सुमित्रा नंदन पंत और सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, इन तीन कवियों को जो उन्होंने तीन बड़े कवि माने हैं नंद दुलारे वाजपेयी जी ने। उसके बाद बात करें आगे, इन्होंने महादेवी वर्मा को नहीं शामिल किया इसमें, तो तीन बड़े कवि इन्हों पंत, निराला और प्रसाद जी को माना है। फिर देख लेते हैं नंद दुलारे वाजपेयी द्वारा 1931 ईस्वी में प्रसाद, पंत और निराला का अलग अलग निबंध उन्होंने छायावाद की बृहत्त्रयी से की घोषणा में की है। उसके बाद बात करें आगे, उसके बाद छायावाद की लघुत्तरीय यानी कि छोटे कवियों में कौन कौन शामिल है ये आपको बताना है। तो महादेवी वर्मा, रामकुमार वर्मा और भगवती चरण वर्मा, तीनों वर्मा है। इस प्रकार से आपको याद रखने हैं। ये तीनों वर्मा जो है छायावाद की लघुत्तरीय यानी कि छोटे कवियों में शामिल किया है। देख लेते हैं आगे, छायावाद की लघुत्तरियों में कुछ इतिहासकार भगवती चरण वर्मा के स्थान पर माखनलाल चतुर्वेदी को भी स्थान देते हैं। कई बार पूछ अगर पूछ लिया जाए भगवती चरण वर्मा जी के अनुसार जो है माखनलाल चतुर्वेदी को किस विद्वान को जो है विद्वानों ने स्थान दिया छायावाद के लघुत्तरियों में, माखनलाल भगवती चरण वर्मा को न मानकर और अन्य किस लेखक को माना, ये माखनलाल चतुर्वेदी को माना गया, ये आपको ध्यान रखना है। फिर बात कर लेते हैं छायावाद के चार प्रमुख कवियों की दार्शनिक मत, क्योंकि इनके दार्शनिक मत से भी संबंधित प्रश्न पूछे जाते हैं। चार प्रमुख कवि जो जयशंकर प्रसाद, पंत जी और सुमित्रा नंदन पंत और सूर्यकांत त्रिपाठी निराला और महादेवी वर्मा, इनका अपना अपना दार्शनिक आधार रहा, दार्शनिक मत रहा। किस विद्वान ने किस दार्शनिक मत को अपनाया ये आपको ध्यान रखना है, क्योंकि कई बार पूछा जाता है आनंदतावाद, समरसत्तावाद या अरविंद दर्शन या अद्वैतवाद, बौद्ध दर्शन, इन्होंने जो है किस विद्वान के किस छायावाद कवियों का दर्श दार्शनिक आधार है। तो देख लेते हैं जयशंकर प्रसाद जी का जो दार्शनिक आधार क्या माना गया है, प्रत्या प्रत्यभिज्ञा दर्शन, आनंदवाद व समरसत्तावाद, ये तीनों दर्शन जो है तीन एक ही दर्शन है ये, तीन अलग अलग नामों से तो जयशंकर प्रसाद ने अपनाए हैं। बढ़ते हैं आगे, सुमित्रा नंदन पंत के दर्शन की बात करें तो अरविंद दर्शन वेरी इंपॉर्टेंट, कई बार पूछा जाता है। अरविंद दर्शन पर इन्होंने के आधार पर इन्होंने कई सारी जो है रचनाएं भी की है। इन्होंने जो है छायावादी रचनाएं अलग लिखी है। अभी अरविंद दर्शन से प्रभावित दर्शन जो अलग लिखी है, तो कई प्रकार से इन्होंने रचनाएं लिखी हैं। तो देख लेते हैं सुमित्रा सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी के संबंध में तो अद्वैत वेदांत का दर्शन इन्होंने अपनाया है। महादेवी वर्मा की बात करें तो बौद्ध दर्शन इन्होंने अपनाया है, कई बार परीक्षा में पूछा जाता है। तो देख लेते हैं सर्वाधिक सर्वमान्य व वास्तविक प्रवर्तक जो है छायावाद का को किसे माना गया है, ये माना गया है जयशंकर प्रसाद को, जो कि इलाचंद्र जोशी और गणपति चंद्र गुप्त ने विद्वान के अनुसार पूछा जाए तो इन्होंने माना है। और अलग अलग विद्वानों के अनुसार अगर रामचंद्र शुक्ल जी के अनुसार पूछ लिया जाए तो मुकुटधर पांडे को माना गया है। तो इस प्रकार से अलग अलग विद्वानों के अनुसार जो है अलग अलग विद्वान के अनुसार छायावाद के प्रवर्तक अलग अलग माने गए हैं। तो देख लेते हैं विशेष तथ्य। विशेष तथ्य जब हम देख लेते हैं विशेष जानकारी, तो कुछ तथ्य जो है कुछ प्रश्न यहाँ से भी पूछे जाते हैं कि छायावाद के संबंध में किस प्रकार से, और अन्य जब हम तथ्य देखें तो बात कर लेते हैं छायावाद युग को खड़ी बोली हिंदी का स्वर्ण युग भी कहा जाता है। खड़ी बोली हिंदी का स्वर्ण युग कि, किस युग को कहा जाता है आधुनिक काल के अंतर्गत, ये पूछ लिया जाए तो खड़ी बोली हिंदी का स्वर्ण युग जो है छायावाद को ही कहा जाता है। उसके बाद बात करें आगे, क्योंकि छायावाद तक आते आते जो है जैसे कि भारतेंदु युग में ब्रज भाषा का प्रयोग अधिक होता था, फिर द्विवेदी युग में जो है छायावाद खड़ी बोली का प्रयोग जो है की शुरुआत अच्छे से होने लगी। फिर धीरे धीरे जो है उसके बाद जब छायावाद युग आया तो पूरी तरह से जो है छायावाद युग में खड़ी बोली का प्रयोग होने लगा। तो छायावाद युग को जो है स्वर्ण युग कहा जाता है खड़ी बोली हिंदी का, तो ये आपको ध्यान रखना है। फिर मानवतावाद छायावाद का सर्वाधिक उज्ज्वल पक्ष माना जाता है। मानवतावाद जो है छायावाद का सर्वाधिक उज्ज्वल पक्ष किस को, को क्या माना गया है, तो वो माना गया है मानवतावाद। अगर ये पूछ लिया जाए छायावाद का सर्वाधिक उज्ज्वल पक्ष क्या माना गया है, तो छायावाद को का जो सर्वाधिक उज्ज्वल पक्ष जो है मानवतावाद माना है। और फिर है प्रेमचंद द्वारा संपादित जागरण पत्र को छायावाद का घोर समर्थक पत्र माना गया है। किस पत्र को जो है छायावाद का घोर समर्थक पत्र कहा है, वो है जागरण पत्र को। उसके बाद जो कि प्रेमचंद जी द्वारा संपादित है। उसके बाद छायावादी कवियों को पलायनवादी कवि कहा है। पलायनवादी कवि भी माना जाता है छायावादी कवियों की एक जगह से दूसरी जगह जो है पलायन करते हुए जो है, क्योंकि वे यथार्थवाद जीवन की कटुता से मुंह मोड़कर काल्पनिक मोह के विचारों की नज़र करते हुए नज़र आते हैं, यानी कि यथार्थवाद की तरफ जो है कटुता से मुंह मोड़ते हुए न देखते हुए वे कल्पना की ओर उन्मुख हो जाते हैं। तो ये इस प्रकार से उन्होंने पलायनवादी कवि कहा जाता है। कारण ये है क्योंकि अगर ये पूछ लिया जाए छायावाद कवियों को पलायनवादी कवि क्यों कहा जाता है, क्योंकि उन्होंने जो है यथार्थवाद की तरफ से मुख मोड़ करके किस तरफ किया, कल्पना की ओर जो है विचरण करते हुए नजर आते हैं। फिर बात करते हैं रामचंद्र शुक्ल जी के अनुसार, तो देख लेते हैं एक सेकंड भाई। रामचंद्र शुक्ल जी ने छायावाद को, एक सेकंड भाई, ये आगे का यहाँ पर थोड़ा सा यहाँ भाई बीच में रह गया, तो हम देख लेते हैं शुक्ल जी के अनुसार अगर छायावाद के संबंध में बात करें तो वही बात आती है। इन्होंने क्या छायावाद को क्या माना है, चित्र भाषा शैली का, का नाम दिया है, चित्र भाषा शैली। इस प्रकार से आप लोगों को बार बार रिवाइज करते हुए तथ्यों को चलना है ताकि आपको परीक्षा में जो है प्रश्न घुमा फिरा कर भी पूछे जाए तो आप उसका सही आंसर दे सको। तो देख लेते हैं आगे अगला जो हमारा तथ्य है आचार्य नंद दुलारे वाजपेयी के अनुसार। तो आचार्य नंद दुलारे वाजपेयी के अनुसार जब हम बात करें तो छायावाद सम, के समर्थन में लेख लिखे जो भारत नामक पत्रिका में प्रकाशित हुए। उसके बाद आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने अभिव्यंजनावाद को विलायती संस्करण कहा है। तो अभिव्यंजनावाद को रामचंद्र शुक्ल जी ने क्या नाम दिया है, विलायती संस्करण। कई बार अगर ये परीक्षा में प्रश्न पूछ लिया जाए, एक सेकंड में अगर ये पूछ लिया जाए तो कि विलायती संस, संस्करण अभिव्यंजनावाद को किसने नाम दिया है, तो रामचंद्र शुक्ल ने। फिर है जयशंकर प्रसाद की झरना जो 1918 में कविता को छायावाद की प्रयोगशाला का प्रथम आविष्कार कहा है। अगर छायावाद की प्रयोगशाला का प्रथम आविष्कार की बात आ जाए तो कौन सी कविता को माना गया है, तो झरना को माना गया है, जो कि जयशंकर प्रसाद द्वारा रचित 1918 में है। छायावाद के कवियों पर अंग्रेजी के रोमांटिसिज्म का गहरा प्रभाव परिलक्षित होता है। कई बार पूछा जा चुका है ये प्रश्न कि रोमांटिसिज्म या रोमांटिसिज्म को स्वच्छंदतावाद के नाम से भी जाना जाता है, या स्वच्छंदतावाद को जो है जो ये प्रभाव है किस किस युग के कवियों में देखने को मिलता है, तो मिलता है हमें छायावाद युग के कवियों में। और रामचंद्र शुक्ल ने अभिव्यंजनावाद को क्या नाम दिया है, विलायती संस्करण। इस प्रकार से आपको ध्यान रखना है। रोमांटिसिज्म या स्वच्छंदतावाद का परिवर्तन अंग्रेजी के वर्ड्सवर्थ व कोलरिज के काव्य में हमें देखने को मिलता है। फिर लिरिकल बिलिट्स के प्रकाशन वर्ष सत्रह सौ अट्ठानवे ईस्वी में ये माना जाता है। और छायावाद के प्रवर्तक निसंदेह आप किसे माने होंगे, अगर ये पूछ लिया जाए लास्ट अंतिम में निचोड़ हमारा क्या होता है, छायावाद का प्रवर्तक की बात करें तो जयशंकर प्रसाद को ही छायावाद का प्रवर्तक माना जा चुका है सर्वमान्य तौर पर भी, और जो है काफ़ी सारे विद्वानों ने छायावाद को प्रवर्तक जयशंकर प्रसाद को ही माना है, जैसे पंत गणपति चंद्रगुप्त और इलाचंद्र जोशी, इन सभी ने छायावाद का प्रवर्तक जयशंकर प्रसाद जी को माना है। और नंद दुलारे वाजपेयी ने पंत को माना है, लेकिन पंत ने जयशंकर प्रसाद को माना है। इस प्रकार से एक एक तथ्य को आपको समझते हुए चल करते हुए याद कर लेना है। तो इस प्रकार से आज की क्लास में हमने छायावाद की जब शुरुआत हुई थी, किस प्रकार से, किस युग, कब से शुरुआत मानी गई, 1920 से मानी गई या 18 से मानी गई, किन किन कौन कौन प्रमुख कवि रहे, कौन से त्रियत्री कवि रहे, लघुयत्री कवि माने जाते हैं, कौन से वहत्री कवि माने जाते हैं। तो इस प्रकार से विभिन्न विद्वानों के अनुसार भी हमने कई काफ़ी सारे तथ्य देख लिए, छायावाद की परिभाषा भी देख ली, किस विद्वान के अनुसार छायावाद को क्या कहा गया, ये सभी तथ्य परीक्षाओं में पूछे जाते हैं। तो वीडियो पसंद आई तो आप जो है लाइक कर सकते हो, क्योंकि आपके लाइक और मोटिवेशन से नेक्स्ट क्लास बनाने का मोटिवेशन, लाइक और कमेंट से ही जो है नेक्स्ट क्लास बनाने का मुझे मोटिवेशन मिलता है। और इसी तरह रेगुलरिटी के साथ जो है निरंतर अभ्यास करते हुए हम अपनी तैयारी को आगे बढ़ाते रहेंगे, क्योंकि आप सभी को पता है निरंतर अभ्यास ही सफलता का राज है। इसी प्रकार हर रोज़ हम जो है हिंदी साहित्य से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी के साथ आप लोगों को सामने क्लास को प्रस्तुत करते रहेंगे। परीक्षा तक अधिक से अधिक प्रश्नों का अभ्यास करते हुए हम आगे बढ़ते रहेंगे। तो फिर एक बार से फिर कहना चाहती हूँ, प्लीज़ वीडियो को लाइक और कमेंट एंड शेयर अवश्य किया करो, क्योंकि आपके लाइक कमेंट से ही जो है मुझे नेक्स्ट क्लास बनाने का मोटिवेशन मिलता है। पढ़ते रहना, आगे बढ़ते रहना। Thank you, धन्यवाद।